Hello everyone, I hope आप लोग चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त हैं। अमेंडमेंट्स को लेकर बच्चों बहुत एक्साइटेड होते हैं, बहुत ही उत्सुक रहते हैं। देखिए, मैं समझता हूँ डीटी आईडीटी में अमेंडमेंट्स बहुत सारे होते हैं और बहुत ही गेम चेंजर से होते हैं। लॉ में भी काफ़ी हद तक अमेंडमेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। ऑडिट में अगर मैं बोलूँ, जो हमने एक्सिस एग्जिस्टिंग हमारा जो नॉलेज है वो बिल्कुल काम का होता है, बिल्कुल रेलेवेंट होता है, और साथ में हमको कुछ एनहांसमेंट्स करने पड़ते हैं और हल्के फुल्के चेंजेस करने पड़ते हैं। हर साल नवंबर दिसंबर में इंस्टीट्यूट नया मॉड्यूल लाता है, इस साल भी लाया, और वो मॉड्यूल जब बदलता है तो उसके वजह से कुछ चेंजेस होते हैं। ये वीडियो में मैं आपको वो चेंजेस करवाने वाला हूं, मॉड्यूल बेस्ड जो चेंजेस है वो मैं आपको करवाने वाला हूं। सिर्फ एक चैप्टर छोड़कर, बैंक ऑडिट का चैप्टर छोड़कर, क्योंकि उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो ला रहा हूं। मैं सोच रहा हूं कि पूरा बैंक ऑडिट ही मैं चार्ट्स में करवा दूं आपको, ठीक है, लेकिन थोड़ा ठंड रखेंगे, उसको आने में थोड़ा समय लगेगा। मैं ऐसा प्लान कर रहा हूं कि नेक्स्ट मंथ एंड तक, नेक्स्ट मंथ एंड तक वो मैं लेकर आ जाऊं। लेकिन बहुत ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं रहेगा, तो नेक्स्ट मंथ एंड तक भी आएगा तो इट इज गुड इनफ, तो उसका अलग से रहेगा। सो एंड आई एक्सपेक्ट कि अमेंडमेंट्स के बस दो वीडियो होंगे। अगर आरटीपी में कुछ नया वो लोग लेकर आए जो अभी एक्सपेक्टेड नहीं है, तो हो सकता है कि और एक तीसरा भी वीडियो आए। दो वीडियो वो भी बड़ी मुश्किल से कुछ घंटों के होंगे, तो मैं समझता हूं कि बहुत ज्यादा चेंजेस ऐसा कुछ भी नहीं है, इट्स नॉट लाइक दैट. तो बहुत हवा ना मचाए। आपके पास में जो किताबें होगी जिस पे अच्छे से मार्किंग की हुई है, अगर आप उसमें कंफर्टेबल महसूस करते हो, बहुत अच्छा महसूस करते हो, तो वही रहने दे और आप अलग से अमेंडमेंट नोट्स देख ले, that will be sufficient, that will be fine, ठीक है। और अमेंडमेंट्स में कारो 2020 लगा है, कारो 2020 का लेक्चर हम ऑलरेडी यूट्यूब पर डाल चुके हैं, सबको प्रोवाइड कर चुके हैं, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लेट्स सी गाइस, तो सबसे पहले पहले छह चैप्टर्स में जो मॉड्यूल के अंदर जो चैप्टर्स है उसके हिसाब से चल रहा हूं। पहले जो छह चैप्टर्स है उसमें कोई खास बदलाव नहीं है। चैप्टर नंबर सेवन ऑडिट कमेटी और कॉर्पोरेट गवर्नेंस, यहां पर मैं बात करूं तो एप्लीकेबिलिटी, एप्लीकेबिलिटी में कुछ चेंजेस थे। मुझे ऐसा लगा कि चेंजेस बताने से अच्छा मैं पूरा एप्लीकेबिलिटी फिर से बता दूं। लिस्टिंग ऑब्लिगेशन डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट बड़ा प्यारा सा रेगुलेशन है जो हमको बहुत सारी रिक्वायरमेंट बताता है कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस के लिए क्या करना चाहिए, अच्छे कॉर्पोरेट गवर्नेंस के लिए। अब ये एलओडीआर किसको एप्लीकेबल है? कोई भी कंपनी जिसके फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट लिस्टेड है रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज में, रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज मतलब जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है सिक्रा एक्ट के अंदर, सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट के अंदर। अब कौन से सिक्योरिटीज लिस्टेड होने चाहिए? सिक्योरिटीज बहुत सारे होते हैं ना, कंपनी के बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, कौन से लिस्टेड होने चाहिए? तो उन्होंने उसको नाम दिया डेजिग्नेटेड सिक्योरिटीज, डेजिग्नेटेड सिक्योरिटीज करके नाम दिया हुआ है। मैंने उसको क्लासिफाई किया कुछ पॉपुलर और कुछ अदर। अगर किसी भी कंपनी के स्पेसिफाइड सिक्योरिटीज लिस्टेड है स्टॉक एक्सचेंज पे, तो उनको एलओडीआर लग जाएगा। स्पेसिफाइड सिक्योरिटीज मतलब क्या? इक्विटी शेयर्स और कन्वर्टिबल सिक्योरिटीज, मतलब कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर, कन्वर्टिबल डिबेंचर। किसी भी कंपनी के इक्विटी शेयर्स और कन्वर्टिबल डिबेंचर्स अगर लिस्टेड है स्टॉक एक्सचेंज में तो उनको एलओडीआर लग जाएगा। अब उन्होंने और थोड़ा सा क्लैरिफाई किया, इक्विटी शेयर्स और कन्वर्टिबल डिबेंचर्स क्या है, ठीक है, ये लोग एक ही स्टॉक एक्सचेंज के मल्टीपल प्लेटफॉर्म हो सकते हैं। एक मेन प्लेटफॉर्म होता है, मेन प्लेटफॉर्म जहां पे सभी ट्रेडर्स मिलकर ट्रेडिंग करते हैं कंपनीज की। फिर एक एसएमई प्लेटफॉर्म, सिर्फ स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस है, उनके शेयर्स की ट्रेडिंग होती है, लिमिटेड कंपनीज होती है, लिमिटेड ट्रेडर्स अलाउड होते हैं। और फिर और इंस्टीट्यूशनल ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म या इनोवेटर्स ग्रोथ प्लेटफॉर्म होता है, इसके ऊपर जो खास करके टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड जो नए स्टार्टअप्स है वो कंपनीज लिस्टेड होती है। इसमें भी लिमिटेड लोग सिर्फ इंस्टीट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो भाई साहब उन्होंने क्लैरिफिकेटरी नेचर की बात लिखी है कि भाई इक्विटी शेयर्स और कन्वर्टिबल प्रेफरेंशियल डिबेंचर्स किसी भी स्टॉक एक्सचेंज के किसी भी प्लेटफॉर्म पे लिस्टेड हो, मेन प्लेटफॉर्म या एसएमई प्लेटफॉर्म या इंस्टीट्यूशनल ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म, तो एलओडीआर लग जाएगा। ठीक है जी, कोई बात नहीं। अब इसके अलावा बाकी सिक्योरिटीज जनरली सिर्फ मेन प्लेटफॉर्म पे ही होती है, तो अगर मेन प्लेटफॉर्म पे लिस्टेड है तो एलओडीआर लग जाएगा। मेन प्लेटफॉर्म पे लिस्टेड है, कौन सी है बाकी सिक्योरिटीज? नीसू करके शॉर्टकट है, नीसू सिक्योरिटीज। नॉन कन्वर्टिबल सारे सिक्योरिटीज आपके non convertible preference shares, non convertible convertible debentures. पहले इसमें थोड़ा कॉम्प्लिकेशन था उनके तरफ से, निकाल दिया, बहुत बढ़िया। अगर किसी भी तरह का non convertible preferential debenture listed है स्टॉक एक्सचेंज पे, एलओडीआर लग जाएगा। आईडीआर, बाहर की कंपनीज इंडिया में आकर अगर लिस्ट होती है तो फिर आपको फिर आपको एलओडीआर लग जाएगा। सिक्योरिटी रिसीट्स, ठीक है, जो लोन्स बैड हो जाते हैं ना, वो लोन ट्रांसफर आते हैं एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को, और वो लोन की ओनरशिप सस्ते रेट में दूसरों को दी जाती है, और वो ओनरशिप देने के लिए जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट इशू होते हैं उसको बोलते हैं सिक्योरिटी रिसीट्स। तो अगर सिक्योरिटी रिसीट्स दी है किसी को और वो लिस्टेड है, उसको भी एलओडीआर लग जाएगा। अगर किसी कंपनी की सिक्योरिटी रिसीट्स लिस्टेड है, एलओडीआर लग जाएगा। वैसे ही जो लोन एसेट्स होते हैं उसकी ओनरशिप भी लोगों को दी जाती है सिक्योरिटाइजेशन के थ्रू, वो अगर लिस्टेड है किसी कंपनी का तो एलओडीआर लग जाएगा। म्यूचुअल फंड्स के यूनिट्स लिस्टेड है तो एलओडीआर लग जाएगा। बहुत सिंपल, बहुत आसान है। नॉन कन्वर्टिबल इंस्ट्रूमेंट्स किसी कंपनी के, आईडीआर किसी कंपनी के, सिक्योरिटी रिसीट्स किसी कंपनी के, सिक्योरिटाइज्ड डेट इंस्ट्रूमेंट किसी कंपनी के, म्यूचुअल फंड्स जिस कंपनी के भी ये लिस्ट होंगे उन सबको एलओडीआर लग जाएगा। तो इसमें अमेंडमेंट क्या था? अमेंडमेंट यहाँ पे, ठीक, अमेंडमेंट बहुत सिंपल सा, कन्वर्टिबल को लेकर पहले कंफ्यूजन था, थोड़ा कॉम्प्लिकेशन था, वो सिंप्लीफाई कर दिया। अब खास बात यहाँ पे, एलओडीआर के अंदर कुछ रिक्वायरमेंट्स ऐसे हैं जो मार्केट कैपिटलाइजेशन बेस्ड है कि अगर आप टॉप 500 होंगे तो ये करना पड़ेगा, 1000 होंगे तो ये करना पड़ेगा, टू टॉप 2000 में होंगे तो ये करना पड़ेगा, इस तरीके के हैं। ठीक है, खास बात क्या है, क्या बोल रहे हैं वो लोग, अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन, अच्छा मैं और एक बात बता दूं, ये सारे ऐसे चेंजेस है जो मॉड्यूल में वास्तविकता में कब आए वो जान दो, हमारे मॉड्यूल में इसका रेफरेंस अभी आया है तो हमारे लिए वो रेलेवेंट बन जाते हैं। ठीक है, और मॉड्यूल हमारे लिए माई बाप है, भगवान है, हमको उसके हिसाब से चलना है। तो अगर कोई कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन टॉप 500 में चला जाता है, 1000, 2000, तो उसके लिए कुछ एडिशनल रिक्वायरमेंट्स है, एडिशनल बातें लग जाती है, या फिर ऐसा बोलिए कुछ रिक्वायरमेंट्स लगती है only when you go into top 500, 1000 या 2000। अगर एक बार आप उसमें गए और आपको वो रिक्वायरमेंट लग गई, अगर आपका मार्केट कैपिटलाइजेशन कम भी अगर हो जाएगा ना, तब भी आपको वो लगता रहेगा। ये खास बात है और बहुत ही बढ़िया बात है। इट्स ये खास बात है, ये एमसीक्यू में छोटे मोटे केस स्टडी में आ सकता है। इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग कि भाई एलओडीआर एक बार लग गया, मार्केट बेस्ड रिक्वायरमेंट्स एक बार लग गई तो हमेशा लगती रहेगी। फिर इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं हाई वैल्यू डेट इंस्ट्रूमेंट्स, हाँ ये और एक नई बात हुई है, थोड़ा सा मैं ज्ञान आप लोगों को बांट दूं। एलओडीआर ना चैप्टर्स में बटा हुआ है और एक एक चैप्टर है, अगर आपके इक्विटी शेयर्स लिस्टेड होंगे तो आपको ये चैप्टर लग जाएगा, अगर आपके डेट इंस्ट्रूमेंट लिस्टेड है तो ये लग जाएगा, अगर आप आईडीआर हो तो ये लग जाएगा, म्यूचुअल फंड हो तो ये लग जाएगा। किस तरह के फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स आपके लिस्टेड है उस तरह के रिक्वायरमेंट्स है। तो उसके अंदर चैप्टर 4 ऑफ एलओडीआर, चैप्टर 4 है एलओडीआर का, उसमें रेगुलेशन 15 टू 48 है, ठीक है, और ये लगते हैं, ये लगते, ठीक है, 48 इतने रेगुलेशंस है, उसमें भी रेगुलेशन 15 से 27 जो है वो खास कॉर्पोरेट गवर्नेंस को इंप्रूव करने को लेकर है कि कैसे कंपनी की डिसीजन मेकिंग, डिसीजन मेकिंग और उसका इंप्लीमेंटेशन प्रोसेस कैसे बेहतर किया जाए कॉर्पोरेट गवर्नेंस, उसके लिए है। Chapter 4 was formed for companies whose equity shares and convertible securities were listed. पहले ये चैप्टर 4 सिर्फ उनको लगता था जिनके स्पेसिफाइड सिक्योरिटीज लिस्टेड हो, मतलब जिनके इक्विटी शेयर और कन्वर्टिबल सिक्योरिटीज लिस्टेड हो। अब खास बात हुई है नाउ, ये बहुत बड़ा चैप्टर है रेगुलेशन 55 टू 48, उसमें से 15 टू 27 हमारे लिए रेलेवेंट है क्योंकि वो कॉर्पोरेट गवर्नेंस से डील करता है और उसको हमारे इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल इज्जत देता है, उसको कवर करता है। अब ये जो 15 से 27 है, it is applicable to HVD also, high value debt listed entities. HVD मतलब जितने भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस की रिक्वायरमेंट आप पढ़ते हो, अब वो हाई वैल्यू डेट इंस्ट्रूमेंट्स को भी लगेगा।
ठीक है, एज इट इज लगेगा जब तक कुछ और नहीं बताया जाता। तो जितनी भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस रिक्वायरमेंट है, इक्विटी लिस्टेड है तो भी लग जाएगा, कन्वर्टिबल लिस्टेड है तो भी लग जाएगा, और अगर high value debt entity, sir ये हाई वैल्यू डेट एंटिटी क्या होता है? किसी भी कंपनी को हाई वैल्यू डेट एंटिटी बोला जाएगा अगर पिछले साल एज ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च उसके 500 करोड़ या उससे ज्यादा डिबेंचर्स डेट अगर उसका लिस्टेड है तो। अगर 500 करोड़ या उससे ज्यादा आपके डिबेंचर्स मार्केट में लिस्टेड तो आप हाई वैल्यू डेट, तो बेसिकली जो बड़े लेवल पर मार्केट से डेट के थ्रू पैसा उठा रहे हैं उनका भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस से भी इंप्रूव करना चाहता है, उनको भी सारे कॉर्पोरेट गवर्नेंस की रिक्वायरमेंट लगा दी है। ये बड़ी प्यारी चीज है। और उसमें खास बात, इसको भी, ये भी अगर एक बार लग जाता है, आप हाई वैल्यू डेट इंस्ट्रूमेंट से एक बार लग गया, अब आपका डेट का लेवल अगर कम भी हो जाए, कम भी हो जाए तो भी आपको ये रिक्वायरमेंट लगते रहेंगे। अरे भाई एक बार पिंजड़े में आए हो, पिंजरे में आए और आपको पकड़ लिया गया है, ठीक है, तो बहुत ही खास बात है भाई। Now role of audit committee, देखिए हमने बहुत प्यारे फाड़ू चार्ट्स बनाए हैं, उसमें role of audit committee cover किया है। 21 पॉइंट से मैं समझता हूं आपकी बात, 21 पॉइंट से रोल ऑफ ऑडिट कमेटी के बहुत अच्छे से कवर किया है। उसमें अभी और एक ऐड हो गया, ठीक है, कि जब भी कंपनी अमालगमेशन, मर्जर, डीमर्जर ऐसा कुछ भी अगर प्लान कर रही होगी तो ऑडिट कमेटी की जिम्मेदारी है वो स्कीम को अच्छे से पढ़े, उसको अच्छे से समझे कि आ, क्या लॉजिक है ये करने का, उसके बेनिफिट्स क्या है, उसका इंपैक्ट क्या होगा कंपनी पे, शेयर होल्डर्स पे, सभी लोगों पे, उसको एनालाइज करे और उस पर कमेंट करे। ऑडिट कमेटी इन्वॉल्व होनी ही होनी चाहिए, उनके विचार सामने आने ही आने चाहिए कि वो क्या सोचते हैं इस बारे में। तो ऑडिट कमेटी को ये सब स्कीम्स में घुसना ही है, ऐसे भी लोग रहते हैं लेकिन और लिखा हुआ है, ठीक है। अब कॉर्पोरेट गवर्नेंस में देखिए मैंने बोला बड़े प्यारे, सिर्फ बड़े प्यारे हमने फाड़ू चार्ट्स बनाए हैं, उसमें सब कुछ एक जगह पे हमने कवर किया है। और हमने तो यूट्यूब पे वीडियो डाला है सिक्सटी मिनट, साठ मिनट में पूरा कॉर्पोरेट गवर्नेंस कवर भी किया है, और हमारे रेगुलर वीडियोस में पूरा सारे चार्ट्स के थ्रू हमने उसको कवर किया है। नाउ अब ऑब्लिगेशंस, कॉर्पोरेट गवर्नेंस को अगर इंप्रूव करना है, कंपनी की डिसीजन मेकिंग को अगर इंप्रूव करना है, if you want to improve company decision making you have to make people accountable. तो क्या ऑब्लिगेशंस होंगे सीनियर एम्प्लॉइज के, की मैनेजमेंट पर्सन, डायरेक्टर्स के, की management person, key management person, directors, senior employees के, उनके ऑब्लिगेशंस है। उसमें एक पॉइंट हुआ करता था, ये डिलीशन से कोई खास फर्क नहीं पड़ा है, वो डिलीट कर दिया। सुनिए, नॉन एग्जीक्यूटिव जो डायरेक्टर्स होते हैं ना, वो न्यूट्रल डायरेक्टर्स उनको माना जाता है, क्योंकि वो रेगुलर बेसिस पे डे टू डे ऑपरेशंस में कवर नहीं होते। जितने न्यूट्रल डायरेक्टर्स कवर होंगे उतना बहुत अच्छे क्वालिटी के डिसीजंस होंगे, ऐसा सोचा जाता है, माना जाता है, ठीक है। न्यूट्रल में भी जो बहुत ही अच्छे हैं उनको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बोलते हैं, वो तो दूध से धुले हुए लोग हैं, ये तो सिर्फ न्यूट्रल है, वो न्यूट्रल के साथ साथ दूध से धुले हुए देव मानुस है वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, जाने दो।
नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के पास में कंपनी के कितने शेयर्स हैं ये नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कंपनी को बताता है, और कंपनी के लोग जब एजीएम कंडक्ट करते हैं तो एजीएम के अंदर जब डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट होने वाला होता है तो उसकी नोटिस में बताते हैं कि उसके पास में कितनी शेयर होल्डिंग है। तो इंफॉर्मेशन का फ्लो कैसा है? एनईडी नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर से company, company to share holders in AGM. आज भी कंपनी जब भी नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को अपॉइंट करेगी और उसके अपॉइंटमेंट का जो नोटिस जाएगा एजीएम में, उसके अंदर लिखा होगा कितनी शेयर होल्डिंग है। लेकिन उन्होंने एक पॉइंट निकाल दिया, शायद वो प्रोसीजरल पार्ट था, क्लरिकल पार्ट था, कि नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को यह जानकारी देनी पड़ेगी कंपनी को, यह पॉइंट निकाल दिया। शायद वो प्रोसीजरल इसको समझते हैं, क्लरिकल इसको समझते हैं कि कोई खास नहीं है वो तो ऐसे भी दे देगा, अंडरस्टूड है, या फिर ये जानकारी तो हमारे कंपनी का शेयर होल्डर रजिस्टर देख के निकाल लेंगे, जो भी रीजन होंगे। अब वो ऑब्लिगेशन उन्होंने रिमूव कर दिया। फिर उसके बाद में और चेंज किया है, आप सबको पता होगा कॉर्पोरेट गवर्नेंस में एक रिक्वायरमेंट है कि एक डायरेक्टर मैक्सिमम कितने कमिटीज में मेंबर हो सकता है और मैक्सिमम कितने कमिटीज में चेयरमैन हो सकता है। दस और पांच की लिमिट है। और उसके अंदर खास लिखा हुआ जितनी भी पब्लिक कंपनीज के अंदर आप हो मेंबर या चेयरमैन कमिटीज का वो काउंट होता है, वो काउंट होता है। उसमें भी दो कमिटी सिर्फ, ऑडिट कमिटी और स्टेक होल्डर कमिटी, ये पढ़ा हुआ होगा आपका। उसमें उन्होंने क्लैरिफिकेशन लिखा है, प्राइवेट कंपनी में कुछ भी रहो will not be counted, section eight में कुछ भी रहो will not be counted, foreign company में कुछ भी रहो will not be counted. अब उन्होंने एक और जोड़ दिया, हाई वैल्यू डेट कंपनी में कुछ भी रहो will not be counted. तो सिर्फ पब्लिक कंपनी के कमिटीज में अगर आप इन्वॉल्व हो तो उसकी काउंटिंग होगी, ठीक है। हाँ, ये नई चीज है डी एंड ओ इंश्योरेंस, जो कंपनी को गवर्न कर रहे हैं, दिशा दिखा रहे हैं, बड़े बड़े डिसीजंस ले रहे हैं कंपनी के निष्पक्ष होकर, ऐसे कॉर्पोरेट गवर्नेंस टीम का आपने ख्याल रखना चाहिए। कैसा आप लोगों ने ख्याल रखना चाहिए? तो बहुत आसान है ख्याल रखना, इट्स वेरी सिंपल। बोले काम करिए, आप उनके लिए ना इंश्योरेंस, आप उनके लिए इंश्योरेंस लीजिए, ऐसा मैंडेटरी है। अब ये रिक्वायरमेंट पहले से थी, उसका रेफरेंस मॉड्यूल में आया आधा अधूरा, हमने पूरा लिया। टॉप फाइव टॉप 500 लिस्टेड एंटिटीज को मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से as on 31 March of last financial year अपने डायरेक्टर्स और अपने ऑफिसर्स के लिए खास इंश्योरेंस लेना चाहिए। Undertake directors and office insurance for all their, उसमें भी उन्होंने स्पेसिफिक लिखा है for all their independent directors, जो निष्पक्ष न्यूट्रल लोग हैं, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स के लिए आपने डायरेक्ट एंड ऑफिस इंश्योरेंस लेना चाहिए। इंश्योरेंस कितने वैल्यू का होगा, क्या टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी, ये सब कुछ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तय करेंगे उसके हिसाब से।
ये पहले से था, ये पहले से था, it was already there module में। आज भी ये ये इतना पोर्शन कवर्ड नहीं है, हमको लेना पड़ा क्योंकि मॉड्यूल में सिर्फ क्या कवर्ड है कि हाई वैल्यू डेट लिस्टेड जो एंटिटी है उनको भी ये डायरेक्टर एंड ऑफिसर इंश्योरेंस लेना पड़ेगा for its independent directors for such sum assured as decided by directors. Okay, तो बात समझिए, टॉप 500 वालों को भी लेना पड़ेगा और हाई वैल्यू डेट वालों को भी लेना पड़ेगा, दोनों को अपने इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स के लिए खास इंश्योरेंस लेना है, ठीक है। फिर सभी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को कम से कम साल में एक बार, एक बार वन, एक मीटिंग, एक मीटिंग ऐसी हो, कम से कम हर साल एक मीटिंग होनी चाहिए जिसमें सिर्फ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स की मीटिंग हो, without presence of other members of the management. कम से कम साल में एक बार मीटिंग होनी चाहिए सभी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की, जिसमें बाकी कोई दूसरे लोग ना हो। ये थोड़ा इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स का भी आपस में बॉन्डिंग मिले, वो भी आपस में मिले जुले, बिचिंग करे दूसरों के बारे में, उसके बारे में बातचीत करे, बराबर। इसमें कोशिश करनी चाहिए सभी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स ने प्रेजेंट रहने की। तो ये ऑब्लिगेशन में आप ऐसा मान के चलिए कुछ ऑब्लिगेशन डिलीट कर दिए, कुछ क्लैरिफिकेटरी नेचर है, मेरे हिसाब से मुद्दे की बात है, इंश्योरेंस की बात, और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को मिलना चाहिए बस वो खास। फिर कॉर्पोरेट गवर्नेंस में ना सब्सिडरीज के ऊपर पूरा कंट्रोल होना चाहिए कंपनी का, सब्सिडरीज के ऊपर पूरा कंट्रोल होना चाहिए कंपनीज का। इसीलिए कुछ बातें लिखी हुई है, उसमें एक बात ऐसी लिखी है जो आपको शायद याद होगी कि अगर कोई मटेरियल सब्सिडरी है जो 20% उससे ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रही है आपके प्रॉफिट्स, आपके नेटवर्थ में, इतनी बड़ी कंपनी है, अगर उसकी शेयर होल्डिंग आपको कम करनी है, शेयर होल्डिंग अगर आपको कम करनी है, अगर आपको 50% से नीचे लेके जाना है, भैया बहुत बड़ी चीज है, सब्सिडरी के ऊपर का कंट्रोल छोड़ रहे हो आप, स्पेशल रेजोल्यूशन पास करवाना पड़ता है उसके लिए, स्पेशल रेजोल्यूशन। अभी भी सब कुछ वैसा ही है, सिर्फ वर्डिंग्स को उन्होंने ठीक किया है। पहले वर्डिंग ऐसी थी अगर लेस देन 50%, अब उन्होंने बोला लेस देन और इक्वल टू 50%। तो हम सब जानते हैं 50% से ऊपर हो तो सब्सिडरी है, 50% से ऊपर हो तो सब्सिडरी है, 50% पे सब्सिडरी खत्म, और लेस देन 50% तो पक्का खत्म। तो अगर आपको सब्सिडरी का रिलेशनशिप खत्म करना है, 50% पे जाना है या लेस देन 50% जाना है, तो स्पेशल रेजोल्यूशन लगेगा। पहले सिर्फ ऐसा लिखा था लेस देन 50% जाना है तो स्पेशल रेजोल्यूशन, अब उन्होंने दोनों कवर कर लिया, 50% या उससे नीचे जाना है मतलब आप कंट्रोल छोड़ रहे हो, इन शॉर्ट अगर आप कंट्रोल छोड़ रहे हो तो आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा।
सेक्रेटरियल ऑडिट, सभी लिस्टेड कंपनीज को और उनकी मटेरियल अनलिस्टेड सब्सिडरीज को, सभी लोगों को सेक्रेटरियल ऑडिट करवाना है। तो पहले भी था, नया क्या है? नया है सेक्रेटरियल कंप्लायंस रिपोर्ट भी लगेगी। अरे तेरी सर ये क्या है? क्या कंपनी ने सभी लॉज रूल्स रेगुलेशन को अच्छे से फॉलो किया, इसकी चेकिंग करना, इसकी सेक्रेटरियल ऑडिट रिपोर्ट बनाना और एनुअल रिपोर्ट में इसको इंक्लूड करके सभी शेयर होल्डर्स तक पहुंचाना। Correct? Company secretary, company secretary करेगा। ये रिक्वायरमेंट पहले भी थी, सभी लिस्टेड एंटिटीज को और उनकी मटेरियल अनलिस्टेड एंटिटीज को अपना सेक्रेटरियल ऑडिट करवाना पड़ेगा और उसकी रिपोर्ट एनुअल रिपोर्ट में इंक्लूड होगी और सभी शेयर होल्डर्स तक जाएगी कि सारे लॉज रूल्स रेगुलेशन का कंप्लायंस ये लोग बराबर करते कि नहीं करते। अब एक नया फंडा, सेक्रेटरियल कंप्लायंस रिपोर्ट भी लगेगी। अरे और ये कंप्लायंस रिपोर्ट लगेगी, ये भी बनानी पड़ेगी, ये भी बनानी पड़ेगी और ये भी भेजनी पड़ेगी। सर दोनों में फर्क क्या है, सेक्रेटरियल ऑडिट रिपोर्ट और secretarial compliance report? Secretarial audit report में हम सभी लॉज, सभी लॉज रूल्स रेगुलेशन का कंप्लायंस चेक करते हैं। सेक्रेटरियल कंप्लायंस रिपोर्ट में सिर्फ और सिर्फ सेबी एक्ट और उसके रेगुलेशंस, उसके अंदर आने वाली चीजों कंप्लायंस चेक करना है। ओके, सेक्रेटरियल ऑडिट रिपोर्ट का दायरा बड़ा है, कंप्लायंस रिपोर्ट का दायरा कम है। और सेक्रेटरियल ऑडिट रिपोर्ट को चेकिंग करने को बहुत टाइम मिलता है, पूरा साल भर मिलता है और एनुअल रिपोर्ट के साथ भेजना है। तो सेक्रेटरियल ऑडिट में बहुत सारी चीजें चेक होती है, बहुत सारा टाइम मिलता है और शेयर होल्डर को भेजना पड़ता है। कंप्लायंस रिपोर्ट में लिमिटेड चीजें चेक हो रही है, सिर्फ सेबी एक्ट, सिर्फ उसके regulation. 60 days from the end of the financial year आपको ये भेजना है स्टॉक एक्सचेंज को। टाइम भी कम है और भेजना किसको है? स्टॉक एक्सचेंज को आपको भेजना है। खास बात है, और खास बात ये दोनों कौन करेगा? प्रैक्टिसिंग कंपनी सेक्रेटरी करेंगे। सेक्रेटरियल ऑडिट रिपोर्ट में तो साफ साफ लिखा था प्रैक्टिसिंग कंपनी सेक्रेटरी करेगा, कंप्लायंस रिपोर्ट में कुछ लिखा नहीं था, लेकिन अंडरस्टूड है ये बात, दोनों एक ही साथ लिखे हुए, एक ही रेगुलेशन में ऊपर नीचे लिखे हुए कि ये भी प्रैक्टिसिंग कंपनी सेक्रेटरी करेगा, उनको भी करने दो यार, ऐसा मत करो। तो बेसिकली रिपोर्ट की वैल्यू होती है टाइम, कुछ चीजें जल्दी पता चलनी चाहिए स्टॉक एक्सचेंज को। इसीलिए कोटक कमिटी ने ये बोला कि यार सेबी रेगुलेशन का कंप्लायंस ना इस साल खत्म होने के साठ दिनों के अंदर स्टॉक एक्सचेंज को दे दो, बाकी चीजें होती रहेगी। ठीक है जी। रिस्क मैनेजमेंट कमिटी, यार रिस्क के पीछे पूरी दुनिया दीवानी है, जो कंपनीज रिस्क मैनेज नहीं करती खत्म हो जाती है, तो उसी को लेकर इन्होंने बोला हुआ है। बहुत सिंपल सिंपल बात है। सबसे पहले तो रिस्क मैनेजमेंट कमिटी की रिक्वायरमेंट किसको लगी? Top 1000 listed entities.
जिनका पिछले साल as thirty first March market capitalisation के हिसाब से अगर टॉप वन थाउजेंड वाले जो लोग हैं उनको मैंडेटरी कर दिया है। और मुझे तो ऐसा लगता है ऐसे भी सबने रिस्क मैनेजमेंट के बारे में सोच के चलना चाहिए, भाई तुम्हारे साथ क्या क्या बुरा हो सकता है लाइफ में। कॉन्स्टिट्यूशन कौन बनाएगा? कॉमन सेंस है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बनाएंगे, लेकिन मिनिमम थ्री मेंबर्स, कम से कम तीन लोग हो, ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में कम से कम मेजॉरिटी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, मतलब डायरेक्टर्स के अलावा बाकी लोग भी हो सकते हैं, ये खास बात है। जनरली कमिटीज में सिर्फ डायरेक्टर्स होते हैं, यस, लेकिन यहां पे डायरेक्टर्स के अलावा कुछ और लोग भी हो सकते हैं, और कम से कम एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर तो होना ही होना चाहिए। उसमें भी अगर सुपेरियर राइट इक्विटी शेयर है, ये आप जानते होंगे, अगर डिविडेंड डिविडेंड के राइट ज्यादा है, वोटिंग के राइट ज्यादा है, तो फिर two third of the two third of the committee should be having independent directors, एकदम रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, ठीक है। और फिर चेयरपर्सन की अगर बात करें तो वो भाई साहब shall be member of the board of directors. और फिर बोलते हैं जो सीनियर एग्जीक्यूटिव्स है उनको आप मेंबर्स बनाइए, मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बनाएंगे, कम से कम तीन लोग रहेंगे, मेजॉरिटी बोर्ड में से ही रहेंगे, कुछ लोग सीनियर एग्जीक्यूटिव्स भी आ सकते हैं, इन सब में एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर लगेगा, उसमें भी अगर सुपेरियर राइट है तो टू थर्ड हो जाएगा। और चेयरपर्सन जो है वहां पे तो बोर्ड का बंदा ही बैठना चाहिए, मतलब बोर्ड की सुप्रीमेसी है, बोर्ड के हाथ से कंट्रोल, जो मीटिंग्स चलानी है, एजेंडा सेट करना है, वोटिंग करवानी है, ये पूरा काम चेयरमैन ही करवाए भाई साहब। मीटिंग्स ट्वाइस इन ईयर, साल में कम से कम दो बार मिले, और जो गैप रहेगा दो मीटिंग्स के बीच में, it should not be more than 180 days. मतलब ठीक है, आपको ऐसा नहीं हो कि conducted in such a manner that not more than one day shall elapse between any two consecutive meetings. मतलब प्रॉपरली स्पेस्ड, ऐसा नहीं बहुत ज्यादा समय हो गया मीटिंग करके, तो कम से कम दो बार मिलिए और 180 के ऊपर डिफरेंस मत रहिए। कोरम जनरली जैसा होता है वैसा ही है। शैल बी आइदर टू मेंबर्स, कम से कम दो लोग, या one third which is higher. Generally हर जगह ऐसे ही लिखा होता है, वन थर्ड एक बहुत स्टैंडर्ड नॉर्म है, विच इज हायर, और उसमें से कम से कम एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होना चाहिए। हाँ, जनरली ऐसा बोलते हैं कि एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हो, यहाँ पे लिखा है कम से कम एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का बंदा हो, ठीक है, रीजनेबल। तो हम लोगों ने देख लिया किसको एप्लीकेबल है, हमने लिख दिया कि कैसे बनेगा और कैसी मीटिंग्स होंगी, इनके roles and responsibilities. Board of directors तय करेंगे कि इनके रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होंगे, खास करके कंपनी के कितने रिस्क है उनको आइडेंटिफाई करना, उनको मेजर करना, उनको मॉनिटर करना, उनके उनको कॉम्पनसेट करने के प्लान क्या है वो समझना, ये सब उनका उनके स्कोप में आता है, ये सब करना पड़ता है। और साइबर सिक्योरिटी तो हमेशा उन्होंने सोचना ही सोचना चाहिए, उसको एम्फसाइज करके बोला हुआ है। इसके अलावा कुछ उनकी जिम्मेदारियां एज पर पार्ट शेड्यूल टू के अंदर जो पार्ट डी है, Correct. Part D specified roles of various committees which include role of risk man. Already मतलब LODR के अंदर शेड्यूल 2 है, उसके अंदर पार्ट डी है, उसके अंदर हर कमिटी के रोल्स दिए, हर कमिटी के रोल्स, तो बोले वो तो करने हैं, मतलब वो तो आएगा ही। इसके अलावा बोर्ड बताएगा और साइबर सिक्योरिटी तो होना ही चाहिए, ठीक है, डन है जी। पावर्स क्या होंगे, मैंने एक सीक्वेंस, हमने सीक्वेंस में रखा हुआ है भाई। सबसे आप जो चाहे वो एम्प्लॉय को बुलाकर जो जानकारी चाहिए वो ले लीजिए। इससे बड़ा पावर, बाहर से अगर आपको लीगल या किसी प्रोफेशनल बंदे को बुलाकर एडवाइस लेना है वो भी कर सकते हैं, इससे बड़ा पावर, ठीक है। Attendance of outsider with relevant, आप उसको इनवाइट कर सकते हैं मीटिंग के अंदर, उसको बोल सकते हैं मीटिंग अटेंड कर और हमको आके समझा बातें। तो एम्प्लॉयज के ऊपर पावर है, बाहर से कंसल्टेशन लेने का पावर है, बाहर वालों को इन्वाइट करने का पावर है। ऑडिट प्रोसीजर क्या है यार, ऑडिट प्रोसीजर पूरे चैप्टर में ऑडिट प्रोसीजर आ रही है, बस इसी का कंप्लायंस। बराबर कमिटी, बराबर कमिटी बन, कमिटी की रिक्वायरमेंट बनी है ना, बराबर बनी है, बराबर मीटिंग्स हो रहे हैं, बराबर उनका काम चल रहा है, ये देखना, ठीक है। यही देखना है कि क्या ये कमिटी प्रॉपरली अपना काम कर रही है, सारे रिक्वायरमेंट फुलफिल कर रहे हैं, अपना काम बराबर कर रहे हैं, वो देखना है। और हम बोल क्या मेजोरिटी बोर्ड होना चाहिए और चेयरमैन के अंदर भी बोर्ड का बंदा बैठना चाहिए, तो वो है ना, वो देख लीजिए। Basically check compliance of above. फिर हमने बड़ा प्यारा सा डिस्क्लोजर ऑलरेडी दिया हुआ है आपको, हमने बहुत प्यारे चार्ट बनाए कॉर्पोरेट गवर्नेंस, बहुत ही प्यारे, और बहुत अच्छा फाड़ू में कवर भी किया। रिलेटेड पार्टी के डिस्क्लोजर, रिलेटेड पार्टी डिस्क्लोजर लगता है, ठीक है। उसमें एक ऐसी रिक्वायरमेंट होती है कि लिस्टेड कंपनी को, लिस्टेड कंपनी जैसी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइनलाइज करती है और उसको पब्लिश करती है, मार्केट में सबको भेजती है, उसके थर्टी डेज के अंदर, थर्टी डेज जैसी पब्लिश करते हैं, हाफ ईयरली पब्लिश करते हैं, थर्टी डेज के अंदर जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर रिलेटेड पार्टी के डिस्क्लोजर का जो नोट होता है, करेक्ट, वो लेकर के आपको स्टॉक एक्सचेंज पे भेजना है और वेबसाइट पे डालना है। कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर जो रिलेटेड पार्टी का होता है, ये रिक्वायरमेंट पहले से है। हाई वैल्यू डेट जो एंटिटीज है उनके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो डिस्क्लोजर होता है वो देना पड़ता है। अच्छा, बाकी सब लोगों को तो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर रिलेटेड पार्टी का क्या डिस्क्लोजर है वो सबमिट करना पड़ता है स्टॉक एक्सचेंज में और वेबसाइट में। लेकिन जो एचवीडी कंपनीज है उनको बोला है कि तुम सिर्फ स्टैंड अलोन तुम्हारा भेज दो, उतना ही काफी है, तुम कंसोल वंसोल छोड़ो, ठीक है जी, एज यू से। फिर corporate governance report, quarterly corporate governance report submit करनी पड़ती, वो पहले 21 डेज के अंदर सबमिट करनी पड़ती थी, सॉरी 15 डेज के अंदर सबमिट करनी पड़ती थी from the close of the quarter, ऐसा लिखा था। 21 days from the end of the close of the quarter, number of days बदले, डेज बदले, 15 के जगह 21 हो गया, ज्यादा टाइम मिल गया कॉर्पोरेट गवर्नेंस रिपोर्ट सबमिट करने के लिए, ज्यादा टाइम मिल गया, ठीक है जी। मैंने बोला कि पहले आपके चैप्टर्स में कोई चेंज नहीं, सीएफएस के अंदर कोई चेंज नहीं, बैंक ऑडिट के अलग से वीडियो मैं आपको देने वाला हूं, इंश्योरेंस में कोई चेंज नहीं, एनबीएफसी में कोई चेंज नहीं, ठीक है।
कारो का चेंज है, ऑलरेडी वीडियो हमने डाला हुआ है यूट्यूब पे, कारो 2020, बड़ा प्यारा सा, बड़े चार्ट वार्ट बनाकर डाला है हम लोगों ने। खुशी की बात, टैक्स ऑडिट में खुशी की बात, जीएसटी ऑडिट का सेक्शन ही नहीं है नए मॉड्यूल में, सेक्शन ही नहीं है। जीएसटी ऑडिट आपको नहीं पढ़ना, पढ़ लिया होगा तो भी खुशी की बात है क्योंकि अब आपको रिवाइज नहीं करना। GST audit is not applicable. Tax audit में आपको पता है कि अगर 95% of the receipts and payments, 95% of the receipts and payments अगर आपके, ठीक है, प्रिस्क्राइब्ड मोड में हो, बैंकिंग चैनल से हो, तो आपकी जो लिमिट है टैक्स ऑडिट की लिमिट वो 5 करोड़ पे पहुंच जाती थी। ऐसे 1 करोड़ की लिमिट है, अगर आप 95% वाले क्राइटेरिया को फुलफिल करोगे तो आपकी लिमिट 5 करोड़ हो जाएगी, 5 करोड़ आपकी लिमिट हो जाएगी। अब उन्होंने बोला 5 करोड़ नहीं, अब वो लिमिट 10 करोड़ हो जाएगी, इट विल बिकम 10 करोड़। ठीक है जी, कोई बात नहीं। इसके अलावा पिछले एग्जाम के कुछ अमेंडमेंट्स है जो इन्होंने इंस्टीट्यूट ने इस बार इंक्लूड किए, मैंने उसकी लिंक दी है, हमने बड़े प्यारे अमेंडमेंट कवर किए हुए हैं, उसकी लिंक भी दी हुई है, आई गिवन लिंक ऑल्सो। ये हिंदी लेक्चर की लिंक है, इंग्लिश लेक्चर वाली लिंक अलग है, तो वो अभी भी रेलेवेंट है, वो आपको करने चाहिए। उसको वापस कवर करने मतलब नहीं ना, it is not, it is not amendment as such, it is मतलब उन्होंने अभी सिर्फ मॉड्यूल में इंक्लूड किया। क्लॉज 44 है टैक्स ऑडिट फॉर्म 3CD का, वो और डेफर हो गया है 31 मार्च 2022 तक, अबेंस उसको नहीं लगाना, ठीक है जी। आगे ढकेल दे जा रहे, ढकेल दे जा रहे, ढकेल दे जा रहे, ढकेलो, क्या फर्क पड़ता है। चैप्टर नंबर 13, 14, 15, 16 कोई चेंज नहीं है किसी भी तरह का, नो चेंज एट ऑल। फिर हम लोग आते हैं पीयर रिव्यू पे। If you come to peer review, तो स्टेटमेंट ऑन पीयर रिव्यू हो गया है जी revise. Statement on peer review हो गया रिवाइज जुलाई 2021 में, उससे कुछ चीजें बदल गई है, ठीक है, कुछ चीजें बदली है, जो जो चीजें बदली हमने रेड में लिखी हुई है। पीयर रिव्यू में आप लोगों को ही पता है सबसे इंपॉर्टेंट होता है peer review process. Peer review process, अब मैं बोला कि मैं ऐसे, मैंने पूरा चार्ट ही कवर कर लिया, चार्ट ही रिवाइज कर लिया, ठीक है, वो रिवाइज्ड वाला ही हम लोग देख लेते हैं फटाफट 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 फटाफट। पीयर रिव्यू में ना क्या काम होता है, सिलेक्शन का काम होता है। पहले selection, peer review board select करता है कि कौन से सीए फर्म का पीयर रिव्यू होगा, प्रैक्टिसिंग यूनिट। फिर रिव्यूअर प्लानिंग करता है, फिर एग्जीक्यूशन में दोनों मिलकर एग्जीक्यूशन करवाते हैं, रिव्यूअर और प्रैक्टिसिंग यूनिट दोनों मिलकर। रिव्यूअर सवाल पूछता जाएगा, ये जवाब देते जाएंगे, वो डॉक्यूमेंट पूछता जाएगा, डॉक्यूमेंट देते जाएंगे। फिर इसके बाद में रिपोर्ट बनेगी, म्यूचुअल कंसल्टेशन डिस्कशन से रिपोर्ट बनती है, और फिर बाद मेन रिपोर्ट इशू होती है, देन द रिपोर्टिंग. तो ऐसे चार पार्ट में हम चीजों को बांटा हुआ है हम लोगों ने। लेट्स सी, क्या होता है, सबसे पहले पीयर रिव्यू बोर्ड सीए फर्म को, प्रैक्टिसिंग यूनिट को इंटीमेशन भेजेगा, माननीय महोदय बधाई हो, आपका सिलेक्शन हुआ है पीयर रिव्यू के लिए। पीयर रिव्यू को, प्रैक्टिसिंग यूनिट को, सीए फर्म को सात दिन के अंदर डिक्लेरेशन भेजना पड़ता है, अपने फर्म के डिटेल्स भेजने पड़ते हैं। डिक्लेरेशन में खासकर ये बातें होती है कि वो लेवल वन वाले लोगों में आते हैं कि लेवल टू, लेवल वन या लेवल टू, उसका क्राइटेरिया थोड़ा सा चेंज हो, वो भी देखें हम लोग। लेवल वन लेवल टू में आते हैं, लेकिन जो खास चेंज है, क्वेश्चनेयर, एक डिटेल क्वेश्चनर जाता है और बहुत सारे डिटेल्स होते हैं सीए फर्म के, वो भी सात दिन के अंदर डिक्लेरेशन भी और सात दिन के अंदर क्वेश्चनेयर भी आपको भेजना है, प्रैक्टिसिंग आपको भेजना है पीयर रिव्यू बोर्ड को, ताकि पीयर रिव्यू बोर्ड एक पैनल बनाए, एक लिस्ट बनाए तीन रिव्यूअर की, कि लीजिए साहब इनसे रिव्यू आप बताइए, एक पैनल बनाकर भेजे। तो जैसे ही डिक्लेरेशन आएगा वो पैनल बनाकर लिस्ट बनाकर भेजेंगे कि तीन रिव्यूअर की लिस्ट है, सात दिन के अंदर बताओ कि किससे रिव्यू करवाना चाहते हो। वाह, सात दिन के अंदर बताओ किससे रिव्यू करवाना चाहते हो। हमारे मॉड्यूल में ये कवर नहीं किया है, लेकिन सिर्फ नॉलेज के लिए बता दूं। यार छींक आने वाली थी, आई नहीं, ठीक है। तो सात दिन के अंदर, सात दिन के अंदर आपको बताना है कि किससे रिव्यू करवाना चाहते हो। उसमें भी अगर आपको पसंद नहीं ना तो बोलो पूरा पैनल रीजन लिख के भेजो, नया पैनल भेजो, तो नया पैनल भी भेजते। हमारे मॉड्यूल में कवर नहीं किया इसलिए हमने भी यहाँ कवर नहीं किया, मॉड्यूल में जितना है उतना हमको पढ़ना है भाई। फिर पीआरबी सात दिन के अंदर रिव्यूअर से कंसेंट लेगा, भाई साहब you are ready to get, you are ready to do peer review, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, डन। ये सिलेक्शन प्रोसेस हुआ। इन्फॉर्म करेंगे, सात दिन के अंदर डिक्लेरेशन, हम लिस्ट भेजेंगे। और वो टाइम किसको दिया है? दूसरों को, पीयर रिव्यू बोर्ड को थोड़ी टाइम रहता है। इन्फॉर्म किया, सात दिन के अंदर डिक्लेरेशन भेजो, फिर तुमको पैनल भेजेंगे, सात दिन के अंदर नाम भेजो। फिर अगर उसने हाँ बोल दिया तो रिव्यूअर से कंफर्म करो तू रेडी है ना। इक्कीस दिन तो इसी में चले गए सिलेक्शन में। अब प्लानिंग में रिव्यू करने के लिए बहुत सारी जानकारी लगेगी। खास बात क्या हुई, दो दिन के अंदर आपने जो क्वेश्चनेयर लिखकर भेजा था पीयर रिव्यू बोर्ड को, जैसे ही आपको इंटीमेशन मिला कि ये रिव्यूअर आपका रिव्यू करने के लिए तैयार है, दो दिन के अंदर उसको वही क्वेश्चनेयर की कॉपी, क्वेश्चनेयर की कॉपी जिसमें आपके पूरे क्लाइंट्स की लिस्ट आती है, नेचर ऑफ सर्विसेज, फीस आती है, आपके काम करने का तरीका, आप कैसे ऑडिट करवाते हो, कैसे इंडिपेंडेंस मेंटेन करते हो, कैसे स्टाफ को डेवलप करते हो, कैसे उनको सुपरवाइज करते हो, ये पूरा लिखकर क्वेश्चन है जो आपने भेजा है ऑलरेडी पीयर रिव्यू बोर्ड को, दो दिन के अंदर भेजना है। ये चेंज है। यहां पहले पंद्रह दिन मिलते थे, पंद्रह, दो दिन के अंदर भेजना है। अरे भैया आप तो ऑलरेडी बनाकर भेज चुके हो ना। ये चेंज है कि क्वेश्चनर आपको पहले ही भेज देना था, उसी की कॉपी अब भेज दो।
आपके अगेंस्ट सीए फर्म, उसके पार्टनर, उसके असिस्टेंट्स के अगेंस्ट जितने भी केसेस पेंडिंग है पिछले तीन साल में, three years preceding the peer period of review, मतलब पीयर रिव्यू तीन साल के असाइनमेंट्स का होता है, उससे पिछले तीन साल मतलब लगभग छह साल के अंदर आपके अगेंस्ट जितने भी पेंडिंग केसेस है थे आज तक, जितने भी पेंडिंग केसेस थे by regulatory authorities and everyone, वो सब भेजो। तो आपको दो दिन के अंदर क्वेश्चनर और प्रोसीडिंग्स के डिटेल्स, इसके अलावा रिव्यूअर मुझे मांगेगा वो भाई साहब इंफॉर्मेशन मिलेगी, पढ़ेगा सीए फर्म की पूरी जानकारी लेगा, कितने बड़े लोग हैं, कितने क्लाइंट्स हैं एंड सो ऑन। इसके अलावा पीयर रिव्यू बोर्ड इन यूडिन, यूडिन डायरेक्टरेट करके जो अथॉरिटी है उनसे डेटा मंगवाएगा कि ये सीए फर्म और इनके पार्टनर्स ने क्या-क्या साइन किया है, उसके डिटेल्स हमको दो, वो भी रिव्यूअर को मिलेगा। ओहो, तो सीए फर्म से भी जानकारी मिलती है और यूडिन के थ्रू भी जानकारी आती है। मिलने के बाद हम कितने असाइनमेंट्स रिव्यू करेंगे, हम इनिशियली हम क्या सोच रहे हैं कितने असाइनमेंट्स रिव्यू करेंगे, नंबर ऑफ डेज बदले, नंबर ऑफ डेज में काफी चेंज है। सात दिन, सात दिन के अंदर बताना पड़ेगा कि हम आपके सेवन डेज, जैसे ही पूरे डिटेल्स आ जाएंगे, दो दिन के अंदर डिटेल्स मिलते ना, मिलने के बाद सात दिन के अंदर बताना है कि हम आपके कौन से कौन से असाइनमेंट के डॉक्यूमेंट्स देखना चाहते हैं, उसका इनिशियल सैंपल, ठीक है। और खास बात, एक कॉपी सीए फर्म को भेजेंगे और एक कॉपी पीयर रिव्यू बोर्ड को, हमको भी बता ये नया है, ये नया है, एक कॉपी पीयर रिव्यू बोर्ड को भी भेज, हमको भी बता तेरा इनिशियल सैंपल क्या है, ठीक है। फिर आप इन्फॉर्म कर दोगे और इन्फॉर्म करने के बाद बस अगले दिन पहुंच जाना ऐसा नहीं है। इन्फॉर्म करने के बाद कम से कम सामने वाले को पांच दिन का समय देना डॉक्यूमेंट्स को रेडी करने के लिए, जाके देखना पड़ेगा ना, सात दिन पांच दिन का समय दो। और ध्यान रखना ये भी चेंज हुआ है, पहले नब्बे दिन था, सिक्सटी डेज। प्रैक्टिसिंग यूनिट को प्रैक्टिसिंग यूनिट को इंटीमेट करने से सिक्सटी डेज के अंदर पूरा खत्म हो जाना चाहिए। बहुत फटाफट काम करना है, इसे हलाल होके बैठ नहीं सकते, खटाखट खटाखट सब खत्म करना है। सिलेक्शन हो गया, प्लानिंग हो गई, जानकारी मिल गई सीए फर्म से, जानकारी मिल गई यूडिन से, सामने वाले को बता भी दिया कि इतने इतने असाइनमेंट हम आके देखने वाले हैं, साठ दिन में कंप्लीट। फिर एग्जीक्यूशन में, एग्जीक्यूशन में सामने वाला CA firm, reviewer CA firm के साइट पे जाएगा, उसको ऑफिस में जाएगा, उसको बोलते हैं ऑन साइट रिव्यू। इसमें भी चेंज है, पहले सात से पंद्रह दिन हुआ करते थे, अब सिर्फ सात दिन, सात दिन के अंदर रिव्यू खत्म करना है, सात दिन के अंदर रिव्यू खत्म करना है। उसमें पहले जाके आपका जनरल कंट्रोल देखेंगे, जनरल कंट्रोल्स। भाई आपको आपकी फर्म चलाने के, आपकी फर्म को चलाने के आपके प्रोसीजर, प्रिंसिपल्स, प्रोसीजर्स क्या है जिससे आप फर्म को चलाते हो, फर्म को कंट्रोल में रखते हो अपने। आप लोगों को रिक्रूट कैसे करते हो, रिक्रूटमेंट होने के बाद में उनको स्टैंडर्ड्स और स्किल्स की ट्रेनिंग कैसे देते हो, कैसे उनको समझाते हो कि इंडिपेंडेंट रहना जरूरी है, जब वो काम करते हुए अटकते हैं तो उनको कंसल्टेशन कैसे प्रोवाइड करते हो, आपके लोग एक्सपर्ट्स की लिस्ट बनी हुई है क्या? और जो नॉन ऑडिट वर्क होता है, मतलब फर्म में जितने एम्प्लॉयज है उनका एचआर वाला काम, उनका अटेंडेंस, उनका सैलरी पूरा, ठीक है, ऑफिस को मेंटेन करने वाला काम, बिलिंग वाला काम, रिकवरी वाला काम, ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन के सिस्टम कैसा है। तो पहले ये चार चीजें तो आप बोल सकते हो ऑडिट वाली है, ठीक है, लाइन से पहले रिक्रूटमेंट, फिर ट्रेनिंग्स, फिर इंडिपेंडेंस, कंसल्टेशन और उसके बाद में ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन। फिर हमने इनिशियल तो सैंपल साइज भेज दिया था कि हम हम लगभग 25 असाइनमेंट 25 असाइनमेंट के डॉक्यूमेंट देखने आते, बहुत हो गया, 25 बोल दिया मैंने, बहुत ज्यादा हो, 25। लेकिन हम लोग इसको बदल भी सकते, एक बार भेज दिया तो भेज दिया, ऐसा नहीं। असाइनमेंट पे जाने के बाद, लोगों से मिलने के बाद, जनरल कंट्रोल्स देखने के बाद हम इस लिस्ट को कम ज्यादा कर सकते हैं फाइनल सैंपल को। कौन से फैक्टर्स ध्यान में रखने होंगे, कितनी बड़ी फर्म है, क्या कितनी बड़ी फर्म है, कितना बिलिंग है फर्म का, कितनी बड़ी फर्म है वो देखना पड़ेगा, कितने अलग अलग नेचर की सर्विसेज, अलग अलग इंडस्ट्रीज में अलग अलग अश्योरेंस सर्विसेज, कितने partners, size size of the firm, nature of services, partners, members, कितने लोकेशन, ब्रांचेस, साइज से रिलेटेड पॉइंट्स हैं, कितनी बड़ी फर्म है उससे रिलेटेड पॉइंट्स हैं। फिर इनके ऑडिट करने के quality control standards, quality controls कैसे है, मतलब ऑडिट करने की मेथोडोलॉजी कैसी है, ऑडिट की क्वालिटी मेंटेन करने का सिस्टम कैसा है। अच्छा होगा तो कम सिलेक्शन करेंगे, ज्यादा होगा मतलब खराब होगा तो ज्यादा सिलेक्शन। मेथोडोलॉजी क्या है, ऑटोमेट मतलब ये कंप्यूटर बेस्ड चेकिंग करते हैं, मैनुअल करते हैं, फीस कलेक्शन कितनी है, कितनी बड़ी फर्म्स है, काम करने का तरीका क्या है, उसके ऊपर से हो सकता है 25 से 40 हो जाए, हो सकता है 25 से 20 हो जाए, आपका कुछ चेंजेस हो जाए। क्या दो तरीके होते हैं रिकॉर्ड्स को देखने के, जैसे ऑडिट में भी ना दो तरीके होते हैं, टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स और substantive procedure. Test of control और सब्सटैंटिव प्रोसीजर करके दो तरीके हैं, करेक्ट। आप कहीं पे टेस्ट ऑफ कंट्रोल ज्यादा लगाते हो, कहीं पे सब्सटैंटिव, ऐसा होता है। यहां पर भी दो अप्रोच है। या तो आप रिव्यू करते वक्त अगर आपको लगता है कि इनका internal control system of doing the audit, basically audit quality control system इनका अगर बहुत अच्छा है, बहुत प्यारा है, वेल डिफाइंड सिस्टम है, फ्लो चार्ट्स है, ट्रेनिंग है, सब उसको समझते हैं, उसको फॉलो करते हैं, if it is really good to ensure all technical, professional and ethical standard, TPES standards जो है उसके कंप्लायंस के लिए बड़ा प्यारा क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम है इनका, बहुत अच्छा इन्होंने तरीका बना के रखा है इंटरनल कंट्रोल्स को समझने का, टेस्ट करने का, उसके बाद सब्सटैंटिव टेस्ट परफॉर्म करने का, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का प्रेजेंटेशन चेक करने का, डिस्कशन करके ऑडिट रिपोर्ट का ओपिनियन कंक्लूजन बनाने का, रिपोर्ट बनाने का, और अश्योरेंस रिकॉर्ड्स का मेंटेनेंस भी अच्छा रखते हैं लोग। अगर इनका बड़ा प्यारा सा क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम है इन चीजों को लेकर, तो आप सिस्टम चेकिंग में ज्यादा एफर्ट्स लगाओ, सिस्टम बराबर ना चेक करने में ज्यादा एफर्ट्स लगाओ, अगर है तो दिल खुश हो जाएगा।
एक्चुअल असाइनमेंट्स के इश्यूज में आप थोड़ा कम फोकस कर सकते हो। दूसरा अप्रोच है यार इनका सिस्टम विस्टम नहीं, बस सीधा वर्किंग पेपर्स उठा, हर असाइनमेंट में सिग्निफिकेंट मैटर्स कौन से थे, बड़े बड़े मैटर्स कौन से थे, उसको इन्होंने बराबर technical technical professional ethical standards के सारे सिग्निफिकेंट मैटर्स, बड़ी बड़ी रिस्क, सिग्निफिकेंट रिस्क, फिर डेफिशिएंसीज, मटेरियल मिसस्टेटमेंट्स, सब इन्होंने बराबर मैनेज किया ना, बस वो चेक करके खत्म कर। रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग में चार ही स्टेप्स। पहले आपको इनका ऑडिट करने का क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम कितना अच्छा है, is it good enough to ensure compliance of all technical professional ethical standards, वो बताना पड़ता है। ये हेडिंग्स में आपको बताना पड़ेगा, ये हेडिंग्स में आपको रिपोर्ट बनानी पड़ेगी, ठीक है, कि आपको बताना पड़ेगा डिटेल्स में। और ये हम पढ़कर आए, स्टाफ रिक्रूटमेंट के इनके सिस्टम्स कितने अच्छे हैं उस पर कमेंट, फिर ये ट्रेनिंग वाला काम कितना अच्छा करते हैं, इंडिपेंडेंस कैसे मेंटेन करवाते हैं, आउटसाइड कंसल्टेशन, ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन, ये हेडिंग्स में रिपोर्ट देनी पड़ती है whether these things are good और बैड। अगर डेफिशिएंसीज निकल रही है सिस्टम्स के अंदर, इनके ऑडिट करने के अंदर, तो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट देनी पड़ती है। If system procedure deficient, non compliant, बेकार है। यहां पर भी रिव्यूअर, अगर चीजें बेकार निकल रही है तभी प्रिलिमिनरी रिपोर्ट बनती है, नहीं तो नहीं बनती है। Practising unit shall within preliminary report तभी बनती है, बिल्कुल सही। पीयू को पांच दिनों के अंदर सबमिशन, नंबर ऑफ डेज बदले, कम कर दिए नंबर ऑफ डेज, पांच दिनों के अंदर अपना जवाब देना पड़ता है। हमने बोला भाई साहब आप स्ट्रेटेजी बराबर नहीं बनाते, प्लान बराबर नहीं बनाते, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन बराबर नहीं देते, पांच दिन के अंदर जवाब देना है। फाइनल रिपोर्ट, रिप्लाई मिलने के बाद अगर हम सेटिस्फाइड है, अरे यार हमसे गलतफहमी हो गई, ये तो बहुत अच्छा काम करते हैं, तो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट क्या थी हमारी, फाइनल रिपोर्ट कि हम सेटिस्फाइड है, everything is fine. Preliminary report क्या थी हमारी, उनका जवाब क्या था, वो सेटिस्फाइड नहीं तो लिखेंगे वी आर नॉट सेटिस्फाइड. और यहां पर भी प्रिलिमिनरी रिपोर्ट क्या थी और उनका जवाब क्या था, बेसिकली दोनों में, एक में हम सेटिस्फाइड रिपोर्ट देते हैं, दूसरे में डिससेटिस्फाइड रिपोर्ट देते हैं, दोनों में प्रिलिमिनरी रिपोर्ट और उनका जवाब आता है। अगर चीजें बराबर नहीं है तो उनको एक साल का टाइम देते हैं कि भाई एक साल, लगभग एक साल के बाद आएंगे और जितने मुद्दे हैं वो ठीक करो, हम फॉलो ऑन रिव्यू करेंगे। तब भी नहीं किया ना तो फिर तुमको पनिश करने के बारे में सोचेंगे। इतना लीनियंट है पीयर रिव्यू, इमीडिएटली पनिश तो करता ही नहीं, एक साल देंगे सुधरने का। अगर रिक्वेस्ट अगर आई हो सामने वाले से तो छह महीने का, मतलब छह महीने के छह महीने बाद भी पीयर रिव्यू हो सकता है, सिक्सटी डेज के अंदर खत्म होना चाहिए। ठीक है जी। एप्लीकेबिलिटी में चेंज है, लेवल वन लेवल टू पहले भी थे, अभी लेवल वन में चेंज किया उन्होंने, लेवल वन लेवल टू में बहुत simple. I made BCP plan, business continuity plan for level one. अगर आप आई फॉर इंडियस, अगर किसी एंटिटी को, अगर कोई एंटिटी इंडियस के हिसाब से, बड़ी कंपनीज करता है, इंडियस के हिसाब से अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रही है, उसका ऑडिट कर रहे हो आप, इतने बड़े लोग हो आप, उसका स्टैट्यूटरी ऑडिट कर रहे हो, level one. BCP, B for banks या इंश्योरेंस कंपनी के आप सेंट्रल स्टैट्यूटरी ऑडिटर हो, स्टैट्यूटरी सेंट्रल ऑडिटर हो, ठीक है। और अगर अलग से ब्रांच ऑडिटर थे ही नहीं, आप मेन ऑडिटर हो। अगर आप सेंट्रल स्टैट्यूटरी ऑडिटर हो बैंक या इंश्योरेंस के, लेवल वन।
फिर अगर C for central cooperative society, मतलब गवर्नमेंट जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज बनाता है, या सेंट्रल या स्टेट की public sector undertaking, basically government entities है, वो भी बड़ी, टर्नओवर ढाई सौ करोड़ के ऊपर है या नेटवर्थ पांच करोड़ के ऊपर है, सीपी, सेंट्रल गवर्नमेंट की कोऑपरेटिव सोसाइटी या सेंट्रल या स्टेट की पीएसयू बड़ी वाली, उसका तुम ऑडिट कर रहे हो, ठीक है, then it will be level one. Public interest entity जिसमें पब्लिक इंटरेस्टेड है, रेगुलेटरी अथॉरिटीज के पास पावर है डिक्लेयर करने का, it is a public interest entity, उसका ऑडिट कर रहे हो लेवल वन। लिस्टेड एंटिटी का ऑडिट कर रहे हो इंडिया में, इंडिया के बाहर, level one. Asset management company BCP, ठीक है, BCP plan, PLA, asset management company या म्यूचुअल फंड का ऑडिट कर रहे हो, लेवल वन। कोई भी एंटिटी जिसका टर्नओवर ढाई सौ करोड़ है उसके ऊपर है, या फिर नेटवर्थ सौ करोड़, ऊपर से कंपेयर करो, गवर्नमेंट वालों में पांच करोड़ का भी नेटवर्थ चलता है, यहां पे सौ करोड़ का नेटवर्थ, ये चेंज है। Plan N for net worth of, N for वापस NBFC, N for again NBFC, N दो बार है। एनबीएफसी पहले इसमें कंफ्यूजन था, जिनके डिपॉजिट सौ करोड़ या उसके ऊपर गए उसको ऑडिट कर रहे हो लेवल वन, फिफ्टी करोड़ प्लस। आपने गवर्नमेंट से फंडिंग उठाई है सबसे बड़े लोगों से, पचास करोड़ या उससे ओवर फिफ्टी करोड़, लेवल वन। अगर आपने बैंक से पैसा उठाया है, अगर इफ अगर आपने फंड उठाया है बैंक से लेवल वन, पब्लिक से उठाया लेवल वन, गवर्नमेंट से उठाया लेवल वन, उनसे छोटे बैंक से उठाया लेवल वन, पब्लिक से भी उठाया पचास करोड़ के ऊपर लेवल वन। डोनेशन, अगर आपने पैसा उठाया तो लेवल वन, डोनेशन कंट्रीब्यूशन भी मिला है आपको लेवल वन। भाई डायरेक्ट उठाओ कि चंदे से उठाओ, पचास करोड़ के ऊपर जा रहे हो लेवल वन। इसके अलावा अगर आप statutory audit, internal audit, concurrent audit, tax audit करते हो ब्रांचेस का, कोई भी बैंक, कोई भी इंश्योरेंस, कोई भी पीएसयू, ब्रांचेस का ऑडिट करोगे लेवल टू। एनबीएफसी जो ऊपर कवर नहीं हुई उसका ऑडिट कर रहे हो लेवल टू, ठीक है। कुछ स्पेसिफिक नंबर के ऊपर आपने यूडिन जनरेट किए, वो नंबर दिया नहीं, लेवल टू। इसके अलावा अगर और भी कोई काम करते होंगे, any other practising unit providing assurance और अश्योरेंस सर्विस अगर आप प्रोवाइड करते होंगे, अरे भैया यही बोलना था अगर आखिरी में है तो इतना क्यों बोला। इसके अलावा अगर आप कोई भी दूसरा अश्योरेंस काम करते हो, बेसिकली पूरी दुनिया लेवल टू में आ गई है, complete thing has come in level two, ठीक है। और ये अभी कोई भी, ये पहले भी था, कोई भी रेगुलेटरी अथॉरिटी, उनसे छोटा सीए इंस्टीट्यूट, उससे छोटा डीडी, इनको किसी को भी लगता है किसी सीए फर्म का पीयर रिव्यू होना चाहिए, special review, the board based on specific information received from regulatory authorities, उनसे छोटा सेक्रेटरी आईसीएआई, उनसे छोटा DD, which in opinion of the board requires special review, special review करवाना है, may conduct a special review of PU, जो समय बोलेंगे उसका, तो special review, peer review process हम पहले ही ऊपर देख चुके हैं, करेक्ट। क्वालिटी रिव्यू में कोई चेंज नहीं है। आ जी आओ जाओ जी, प्रोफेशनल एथिक्स, प्रोफेशनल एथिक्स में ऐसे ओ नो क्लार बहुत फेमस हुआ है, नो क्लार।
नो क्लार बड़ा फेमस हुआ है। No CLAR is non compliance with laws and regulations. क्या है ये? देखिए, no CLAR non compliance with laws and regulation नाम में लिखा हुआ है। नया कोड ऑफ एथिक्स आया प्रोफेशनल एथिक्स में, ठीक है, new code of ethics has come up. उससे बहुत भारी चेंजेस नहीं हुए, कुछ चेंजेस हुए। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि प्रोफेशनल एथिक्स के भी चार्ट्स बनाकर आपको, बस फाड़ू में वो कवर्ड नहीं है, आप ऑडिट गुरु Telegram channel पे आप रहिए, ठीक है, तो वहाँ पे आपको मिल जाएंगे सारे। नया कोड ऑफ एथिक्स आया, लेकिन हमारे कोर्स में बहुत लिमिटेड, बहुत बहुत लिमिटेड चीज़ें उन्होंने कवर की है, बहुत ही लिमिटेड चीज़ें। वो कोड ऑफ एथिक्स में एक बात लिखी है कि अगर कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट, जिसको प्रोफेशनल अकाउंटेंट बोलते बार बार, इंटरनेशनल कोड ऑफ एथिक्स का कॉपी है वो, इसलिए वहां पे बार बार प्रोफेशनल अकाउंटेंट लिखा हुआ है। अगर कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट किसी क्लाइंट का ऑडिट कर रहा है या फिर अपने एम्प्लॉयर के लिए जॉब कर रहा है, while providing services to the client, या फिर अपने कोई सर्विस दे रहा है क्लाइंट को या फिर अपने एम्प्लॉयर के लिए काम कर रहा है, उस दौरान अगर वो उसको अगर ऐसा लगता है कि कोई नॉन कंप्लायंस ऑफ लॉ हुआ है क्लाइंट प्लेस पर या अपने एम्प्लॉयर प्लेस पर, कहीं पर भी क्लाइंट प्लेस पर या अपने एम्प्लॉयर के यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि नॉन कंप्लायंस हुआ है या फिर सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस है, या फिर ऐसा लग रहा है कि नॉन कंप्लायंस कमिट होने वाला है, या तो हो चुका है या तो सस्पेक्टेड है या तो होने वाला है। तो मैं तो बोलूंगा अगर ऐसा लगता है कि नॉन कंप्लायंस होने वाला है या तो सस्पेक्टेड है या तो हो चुका है, अगर ऐसा कुछ है, क्लाइंट खुद, एम्प्लॉयर खुद, या फिर यहां पे काम करने वाले टीसीडब्ल्यूजी, दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस, उनसे छोटे मैनेजमेंट या उनसे छोटे एम्प्लॉइज, कोई भी लोग हो, तो ऐसे सिचुएशन में जब he comes across the instances of non compliances, तो क्या करना चाहिए, उसकी जिम्मेदारी क्या बनकर आती है, ये नोक्लार में समझाया है। नॉन कंप्लायंस अगर तुझे पता चले कहीं पर भी तो तूने क्या करना चाहिए, तेरी क्या जिम्मेवारी है, ये समझा है। अभी इसका सिर्फ ओवरव्यू अपने कोर्स में, अभी अंदर तो घुसते ही नहीं है, अंदर की बात तो कोई बताता ही नहीं है, ऊपर ऊपर से निकाल देते हैं। तो ठीक है जी, लोड क्यों ले रहे तुम भी, ठीक है। नोक्लार किस चीज के लिए वो समझ में आ गया। नॉन कंप्लायंस मतलब क्या, जब लॉ में दी बातों को ओमिट किया जाता है, उसके अगेंस्ट जाया जाता है, इंटेंशनली अनइंटेंशनली उसके अगेंस्ट जाते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं नॉन कंप्लायंस। ये तो बचपन से सीख रहे हैं, लॉ में जैसा लिखा है वैसा आप नहीं कर रहे हो, या तो ओमिट कर दे रहे हो, या कमीशन है, या उसके अगेंस्ट जा रहे हो डायरेक्टली।
और ऐसा कौन कर रहा है? वही ऊपर जो लिस्ट देख कर है, जिस क्लाइंट को सर्विसेज दे रहे हैं वो, या तो एम्प्लॉयर, या तो उनके टीसीडब्ल्यूजी, या तो उनका मैनेजमेंट, या तो उसका एम्प्लॉय। हाँ, तो क्या करना चाहिए नोकलार हमको बताता है। तो बेसिकली नोकलार हमारी जिम्मेदारियां क्या बनती वो बताता है। पर्सनल मिस, अगर कोई कोई बंदा पर्सनल मिसकंडक्ट करता है, मतलब ऑफिशियल वर्क नहीं, पर्सनल पर्सनल मिसकंडक्ट करता है, ठीक है, यानी दूसरे कलीग को परेशान करना, दूसरे कलीग को परेशान करना, दूसरे कलीग की पिटाई कर दी, करेक्ट, उसको हॉस्पिटल पहुंचा दिया। अगर कोई पर्सनल लेवल पर, अगर ये क्लाइंट में या अपने एम्प्लॉयर में जो लोग जुड़े पर्सनल लेवल पर, इंडिविजुअल लेवल पर अगर गलत काम करते हैं, ठीक है, unrelated to the business activities of the employing और क्लाइंट या एम्प्लॉइंग ऑर्गेनाइजेशन, पर्सनल लेवल पर अगर कोई गलत काम कर रहा है, उन्होंने ऑफिशियल काम कुछ गलत नहीं किया है, ऑफिशियल ऑफिशियल जो उनका बिजनेस है, ऑफिशियल बिजनेस, ऑफिशियल जो एक्टिविटी, उससे रिलेटेड कुछ नहीं है, दूसरे कलीग का खून कर दिया, इसके ऑफिशियल मैटर से कोई लेना देना नहीं है, मतलब अगर ऐसा है तो पर्सनल मिसकंडक्ट वाली चीजें के बारे में साइलेंट है, उसमें क्या करना नहीं भाई, उसके उसको लेकर नोकलार नहीं है। जो बिजनेस ऑफिशियल मैटर से रिलेटेड नॉन कंप्लायंस है उसके लिए नोकलार है। Examples of the laws, generally किस तरह के लॉज एंटिटी को लगते हैं जो नोकलार में कवर होता है, मैंने हम लोगों ने उसको फिर बांटा है, ग्रुप्स में बांटो ना तो लिस्ट पढ़ना आसान हो जाता है। ऐसे लॉज जो फाइनेंशियल क्राइम से रिलेटेड होते हैं, सबसे बड़ा मैं बोलता हूँ टेररिज्म फाइनेंसिंग मनी लॉन्ड्रिंग, उससे छोटा ब्राइबरी करप्शन, उससे छोटा इनसाइडर ट्रेडिंग, इनसाइडर ट्रेडिंग, उससे छोटा, ठीक है, फ्रॉड, उससे छोटा आपके फ्रॉड्स, आपके accounting frauds, financial statement fraud, उससे छोटे आपके टैक्स इवेजन वाले फ्रॉड्स। अगर लॉज है इसके लिए, ये सब चीजों को प्रिवेंट करने के लिए, डिटेक्ट करने के लिए लॉज है, ऐसे लॉज का अगर नॉन कंप्लायंस है, वो ऐसे लॉज का नॉन कंप्लायंस कवर होता है। फिर फाइनेंशियल क्राइम के लिए बहुत सारे लॉज है। फिर फाइनेंशियल मैटर्स, फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स और सर्विसेज कैसे होनी चाहिए, क्या क्या डिक्लेरेशन होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, डेटा प्रोटेक्शन के लॉज वो भी कवर होते हैं। अदर्स में environmental protection, public health and safety, भाई सोसाइटी पे जिसका इंपैक्ट हो रहा है, जनरली ऐसे सभी लॉज का नॉन कंप्लायंस अगर आता है तो क्या करना, ठीक है। नोकलार का ऑब्जेक्टिव क्या है कि भाई आप जब प्रोफेशनल काम कर रहे हो, you may come across actual non compliance, suspected non compliance to be committed, ऐसे तो आप बस आंखें बंद करके भाग जाना, कॉन्फिडेंशियलिटी कॉन्फिडेंशियलिटी कॉन्फिडेंशियलिटी, मैंने कुछ नहीं देखा, मैंने कुछ नहीं किया, ऐसा नहीं चलेगा। कब तक भागेगा भाई चार्टर्ड अकाउंटेंट तू, मैंने कुछ नहीं देखा, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने कुछ नहीं देखा, मैंने कुछ नहीं किया, अरे अरे, अरे कुछ तो कर सोसाइटी के लिए, इतना सिर्फ तू ऐसा भागेगा तो इसीलिए नोकलार बना है कि भाई सिर्फ इग्नोर करके नहीं चलेगा, कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रीच नहीं करना, ऐसा नहीं चलेगा, तेरी कुछ जिम्मेदारियां बनती है, वो निभानी पड़ेगी तेरे को। देखो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट, ये मुझे इंपॉर्टेंट लगता है, आ सकता है।
नोक्लार आपको ये नहीं बोल रहा है कि नॉन कंप्लायंस की तुम अलग, नॉन कंप्लायंस से रिलेटेड तुम, नॉन कंप्लायंस से रिलेटेड तुम अलग से, अलग से कोई इन्वेस्टिगेशन करो, आप अलग से कंप्लायंस चेक करो, अलग से इन्वेस्ट, ना ना ना, during the course of your professional work, जो भी सर्विस आप क्लाइंट को दे रहे हो, जो भी आप एम्प्लॉयर के लिए काम कर रहे हो, उस दौरान you may come across the instances of suspected, actual या to be committed non compliances. अलग से इन्वेस्टिगेशन करने के लिए नहीं बोलता, अलग से कंप्लायंस चेक करने के लिए नहीं बोलता, अलग से इन्वेस्टिगेशन करने के लिए नहीं बोलता। ऑडिट जब आप काम कर रहे हो आपका प्रोफेशनल, उस दौरान अगर कुछ आता है तो क्या करना है, इसके लिए ऑडिटर को कोई स्पेशल एक्सपर्टीज, पूरे लॉस का पूरा सब सारे लॉस पता होने चाहिए, रूल्स रेगुलेशन पता होना चाहिए, उसका एक्सपर्ट होना चाहिए, ऐसा नहीं। ये सब हम करेंगे तो लॉयर क्या करेगा, कंपनी सेक्रेटरी क्या करेगा? We are not expected to have detail in depth knowledge of laws, rules, regulations. Regular services provide करते वक्त, रेगुलर ऑडिट करते वक्त जितने नॉलेज की जरूरत होती है उतना नॉलेज हमारे पास में काफी है। हमको किसी को प्रूव नहीं, हमको उतना नॉलेज, एक ओवरव्यू नॉलेज, इंपॉर्टेंट लॉज का नॉलेज काफी है। नॉन कंप्लायंस हो गया दिख रहा है, सस्पेक्टेड टू बी कमिटेड है, ठीक है, तो आपकी कुछ जिम्मेदारियां बनती है, खास करके सीनियर्स को सबको बताने की। एक्चुअल नॉन कंप्लायंस है कि नहीं वो तो कोर्ट डिसाइड करेगा ना भाई साहब। मेरे को तो ऐसा लगा कुछ गलत हो रहा है, तो मेरी जिम्मेदारी है कि कुछ लोगों को जाके बता देना चाहिए, सीनियर्स को जाके बता देना चाहिए, तो बता दो। तो अलग से कोई कंप्लायंस चेक करने के लिए नहीं बोलता, इन्वेस्टिगेशन करने के लिए नहीं बोलता, कोई लॉ की एक्सपर्टीज की जरूरत नहीं होती नोक्लार को इंप्लीमेंट करने के लिए। कुछ बातें इनकॉन्सिक्वेंशियल, इमटेरियल चीजों पे ध्यान मत दो, पूरी दुनिया पहले से बता रही तुमको, इलेवेंथ क्लास से पढ़ रहे हैं। पर्सनल मिसकंडक्ट वाली चीजों को भी नहीं लगता, ठीक है, ठीक है। यहां पे ऐसा लिखा हुआ है, जो खास चेंज है अप्रोच में, एटीट्यूड में, नोक्लार बोलता है बी वोकल। जब आपको ऐसा पता चलता है तो सीनियर्स को जाके बताओ और अथॉरिटीज को जाकर बताओ। यस, नोक्लार बोलता है कि आपने चीजों को अथॉरिटीज को जाकर बताना चाहिए। मतलब नोक्लार एक थोड़ा चेंज इन द अप्रोच है। अभी तक के हमारा लिटरेचर ये बोलता था कि आप कभी भी किसी को कुछ मत बोलो till the time it is required by law, जब तक लॉ तुमको मजबूर ना करे चुप बैठो। अब थोड़ा अप्रोच बदल रहा है। अब ये लोग क्या बोल रहे हैं, जब तक लॉ तुमको रिस्ट्रिक्ट नहीं करता, जब तक लॉ तुमको रिस्ट्रिक्ट ना करे, तुम, हम जो आपको गाइडेंस दे रहे हैं उसके हिसाब से अथॉरिटीज को बताओ। तो there is a shift in the approach. पहले था ए बोला तो बोलना, नहीं तो नहीं बोलना। अब है बोल, जब तक तेरे को कोई लॉ नहीं रखता बोल। Approach has changed. That's the biggest impact of NOCLAR and I think it is good for the society. बहुत अच्छा है सोसाइटी के लिए, होना ही चाहिए था।
ये बहुत एग्जाम में इंपॉर्टेंट है कि नोकलार और एसए 250 में क्या फर्क है। SA 250 is applicable only for the audits of historical information. Audit के दौरान अगर आपको नॉन कंप्लायंस के बारे में पता चला तो क्या करना, ये एसए 250 बताता है। आप किसी भी तरह का असाइनमेंट करो, क्लाइंट को किसी भी तरह की सर्विसेज दो, आप क्लाइंट को किसी भी तरह की सर्विसेज दो, अपने एम्प्लॉयर के लिए किसी भी तरह का काम करो, इस दौरान कोई भी सस्पेक्टेड नोकलार, एक्चुअल नोकलार, टू बी कमिटेड नोकलार मिला तो क्या करना। तो असाइनमेंट कवरेज नोकलार का बहुत ज्यादा है। फिर लॉस कवर्ड, एसए 250 तो क्या है, लकीर के फकीर है पूरा। ऐसे लॉज जिसका डायरेक्ट इंपैक्ट है फाइनेंशियल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे, ऐसे लॉज जिनका डायरेक्ट इंपैक्ट पहले एंटिटी के ऑपरेशंस पे, एंटिटी के ऑपरेशंस पे जिसका डायरेक्ट इंपैक्ट है, जो फंडामेंटल एंटिटी के ऑपरेशंस को ही बंद करवा सकता है, गोइंग कंसर्न को ही बंद करवा सकता है, इतने जो इंपॉर्टेंट लॉज है, इंडस्ट्री स्पेसिफिक लॉज, बस उस पर ध्यान देने को बात करता है। और ऐसे लॉज जिसका फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे schedule 3, tax laws, labour laws, financial statement, उसके इनकम एक्सपेंस एसेट लायबिलिटी पे इंपैक्ट है, बस उस पर ध्यान देने की बात करता है। तो वापस थोड़ी नैरो अप्रोच है, सिर्फ बहुत ही important laws for the entity और बहुत ही important laws for financial statements, सिर्फ उस पर फोकस करता है। उसमें भी इसी पे फोकस करता है, अकाउंटिंग बराबर हुई ना, अकाउंटिंग बराबर हुई ना। नोकलार बोलता है, उसका बोले अप्रोच बड़ा है, नॉन कंप्लायंस, ठीक है। और आगे बोलता है आप नॉन कंप्लायंस, आप सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे इंपैक्ट मत सोचो, फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल सारे इंपैक्ट सोचो। फाइनेंशियल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का इंपैक्ट तो देखना ही है, नॉन फाइनेंशियल भी क्या इंपैक्ट हो रहा है, धंधा बढ़ा नहीं सकते, धंधा कर नहीं सकते, डिसीजन नहीं ले सकते, काम नहीं कर सकते, सब देखो। ऐसे 250 कोई स्टेक होल्डर की बात नहीं करता, बस अकाउंटिंग बराबर है क्या, अकाउंटिंग बराबर है क्या, अकाउंटिंग बराबर है क्या, अकाउंटिंग बराबर है क्या। नोकलार बोलता है कि सभी स्टेक होल्डर्स पे क्या इंपैक्ट हो रहा है समझो, कंपनी पे क्या इंपैक्ट है, शेयर होल्डर्स पे क्या इंपैक्ट है, क्रेडिटर्स पे क्या इंपैक्ट है, बैंकर्स पे क्या इंपैक्ट है, एम्प्लॉइज पे क्या इंपैक्ट है, ये सब देखो। असाइनमेंट कवरेज ज्यादा है, लॉ कवरेज ज्यादा है, इंपैक्ट सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं, स्टेक होल्डर्स, डिस्क्लोजर टू अथॉरिटीज। इसका जो मेन है as per NOCLAR in exceptional circumstances, मतलब नोकलार में ऐसा लिखा है जब कुछ एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस है, कंपनी के अंदर के बड़े लोग नॉन कंप्लायंस में इन्वॉल्व है, अगर ऐसा लगता है सीधा अथॉरिटी के पास जाओ। It is a drastic change. ऐसे 250 बोलता है हमेशा मैनेजमेंट के पास जाओ, टीसीडब्ल्यूजी के पास जाओ। As per NOCLAR in exceptional circumstances professional accountant might become aware of imminent, imminent breach मतलब कंपनी के बड़े लोग इन्वॉल्व है, of law or regulation that would be substantial harm to investor, having first considered whether it will be appropriate to discuss. The accountant shall, जब प्रोफेशनल जजमेंट लाकर सीधा अथॉरिटी के पास जाना चाहिए। बड़ा चेंज है। देखिए बेसिकली पहले सब कुछ लॉ के भरोसे था।
लॉ ने बोला तो बोल, लॉ ने बोला तो बोल, लॉ ने बोला तो बोल। बहुत नैरो अप्रोच था, लॉ बोलेगा तो बोलना, लॉ बोले, लॉ का पोपट था पहले, अब बोलता है नोक्लार, तू नोक्लार बोलता है बोल, जब तक लॉ रिस्ट्रिक्ट नहीं करेगा। That is the big change. ये एक बड़ा चेंज इन अप्रोच है जो एसए 250 में नहीं है। अप्रोप्रिएट अथॉरिटी क्या होगी विल डिपेंड ऑन किस तरह का नॉन कंप्लायंस है, किस तरह की एंटिटी है, ठीक है। जैसे अगर आरबीआई के रूल्स रेगुलेशन तो आरबीआई हो सकता है, लिस्टेड एंटिटी के रूल्स रेगुलेशन है सेबी हो सकता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट है लिस्टेड एंटिटी के सेबी हो सकता है। तो किस तरह का नॉन कंप्लायंस है, किस लॉ का नॉन कंप्लायंस है, किस तरह की एंटिटी है, उस पर डिपेंड करेगा अप्रोप्रिएट अथॉरिटी कौन होगा। कॉन्फिडेंशियलिटी हम समझते हैं, उसको भी ध्यान में रखकर चले, लेकिन बेसिक अप्रोच बदलिए। कॉन्फिडेंशियलिटी तो हम आज भी खुद को सेव करके रखेंगे। इंटरनेशनल एथिकल स्टैंडर्ड बोर्ड है, ये important. However, in ICAI code as of now institute has restricted applicability to audits of, सबसे इंपॉर्टेंट, लिस्टेड कंपनी के ऑडिट में अगर पता चला तो नोक्लार लगता है। In case of members in practice, अगर कोई बंदा लिस्टेड कंपनी का ऑडिट कर रहा है और उस दौरान नॉन कंप्लायंस मिलता है तो नोक्लार को फॉलो करके स्टेप्स लो। अभी क्या स्टेप्स लेना वो तो कवर ही नहीं किया कोर्स में, बस नोक्लार को फॉलो करके स्टेप्स लो। और अगर आप लिस्टेड कंपनी में एम्प्लॉय बन के काम कर रहे होंगे तो नोक्लार लगता है। सेक्शन 260 टू 360 है कोड ऑफ एथिक्स का, 1 अप्रैल 2022 से लग गया है वो, 1 अप्रैल 2022 से लग रहा है, कोर्स में आ गया। तो नोक्लार लिस्टेड कंपनी का ऑडिट करोगे, लिस्टेड कंपनी में काम करोगे तो 1 अप्रैल 2022 से लग रहा है। और मैं आपको बता रहा हूं, बस जो अप्रोच चेंज हुआ है, नॉन कंप्लायंस खुलकर बोलो, सीनियर्स को बोलो, अथॉरिटीज को बोलो, this is the big change. ये सबसे बड़ा चेंज आया अप्रोच में। अब देखो ये ओवरव्यू है हमारे कोड ऑफ एथिक्स में, एक सेक्शन है नोक्लार का 260 टू 360, उसमें बताया नोक्लार मिला तो क्या करना। सबकी अलग अलग जिम्मेदारियां है। अगर आप जॉब कर रहे हो तो सीनियर प्रोफेशनल, अगर आप एज अ सीनियर प्रोफेशनल काम कर रहे हो तो आपकी जिम्मेदारी अलग है, अलग से दी है। अगर आप एज ए एम्प्लॉय काम कर रहे हो अदर देन सीनियर तो आपकी जिम्मेदारी अलग से दी है। मतलब if you are doing job और आपको नॉन कंप्लायंस पता चला, अगर आपको नॉन कंप्लायंस पता चला, ठीक है, if you are a senior professional तो जिम्मेदारी अलग, if you are a other employee जिम्मेदारी अलग। ऑडिट कर रहे हो, ऑडिट करते वक्त आपको पता चला तो आपकी जिम्मेदारी अलग। बेसिकली ब्रॉडली क्या बातें बोलता है, बस इतना ओवरव्यू हमको, टेक्स्ट भी नहीं दिया इसका, ये मैंने चार्ट सीधा मॉड्यूल से लिया है, टेक्स्ट भी नहीं है इसका। बोले कि जो नॉन कंप्लायंस है, सपोज आपके लेबर लॉस का नॉन कंप्लायंस है, ऑप्टेन उस मसले को अच्छे से, लॉ को अच्छे समझो, क्या गलत किया उसको अच्छे से समझो, उसमें क्लैरिटी है, क्लैरिटी नहीं है, एम्बिग्यूटी है, अंडरस्टैंड द मैटर केयरफुली। ये सबसे इंपॉर्टेंट, एड्रेसिंग द मैटर, इसमें लिखा है किस किस को जाके बोलना, किस किस को जाके इन्फॉर्म करना, किस किस को रिपोर्ट करना, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है।
मैं होता अगर मॉड्यूल बनाते वक्त तो मैं how to address the matter मैं इंक्लूड करता, how senior professional should do it, how other employee should do it, how auditor should do it, addressing the matter. ये सभी के लिए ये स्टेप्स है कि सबको पहले समझना पड़ेगा, एड्रेस करना पड़ेगा, सबकी जिम्मेदारियां थोड़ी थोड़ी अलग है। कहीं पे अगर क्लैरिटी नहीं है तो एडवाइस ले सकता है बाहर से, फिर फर्दर कोर्स ऑफ एक्शन तय करें एडवाइस एडवाइस लेकर के। एड्रेस, पहले एड्रेस कैसे करना वो तो कर ही ले, इसके आगे और करना है फिर सोच समझ के आगे बढ़े। और क्या हमको खुद होके अथॉरिटी तक जाना है, उसके प्रिंसिपल्स दिए कि कब हमने अथॉरिटी के पास जाना चाहिए, बहुत बड़ा ब्रीच है तो क्या करना चाहिए, और डॉक्यूमेंटेशन। तो लाइन से आपको याद होना चाहिए कि पहले मुद्दे की अंडरस्टैंडिंग लो, फिर मैटर्स को एड्रेस करो इन द वे स्पेसिफाइड, आप डाउट में तो एडवाइस लो, एडवाइस लेने के बाद फर्दर कोर्स ऑफ एक्शन तय करो, अथॉरिटी के पास जाना है तो सोचो, बड़ा ब्रीच है तो क्या करें, और डॉक्यूमेंटेशन। नोकलार में आपको क्या डॉक्यूमेंट करना पड़ता है कि नॉन कंप्लायंस जब हुआ तो कंपनी के टीसीडब्ल्यूजी और मैनेजमेंट ने कैसे रिस्पॉन्ड किया, और अकाउंटेंट ने क्या सोचा कि what course of action would be appropriate, उसने ऐसा क्यों सोचा, उसमें क्या जजमेंट क्यों उसने सोचा। पहले तो क्या नॉन कंप्लायंस था उसको लिखो, कंपनी के लोगों ने क्या किया, उसने क्या किया और क्यों किया, उसके लॉजिक रीजन के साथ डॉक्यूमेंट करो। और पब्लिक इंटरेस्ट, इन पब्लिक इंटरेस्ट में आपके ऊपर फिड्यूशरी ड्यूटी है, सोसाइटी आपसे बहुत एक्सपेक्ट करती है। पब्लिक इंटरेस्ट का आपने कैसे ख्याल रखा कि पब्लिक को डैमेज हो रहा होगा तो डैमेज कैसे रोके, डॉक्यूमेंट करना पड़ेगा ये भी कि आपने पब्लिक को कैसे प्रोटेक्ट किया, पब्लिक की तरफ जो आपकी फिड्यूशरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, नेचुरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपने उसके लिए क्या किया। ये डॉक्यूमेंटेशन तो नोकलार बोलता है, इसके अलावा ऐसे तो डॉक्यूमेंटेशन के लिए बोलता ही है। स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग तो ऑलरेडी डॉक्यूमेंट्स मेंटेन करने के बाद बोलता है। स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग दीवाना है सिग्निफिकेंट मैटर का, कि जितने भी सिग्निफिकेंट मैटर्स होते हैं और नॉन कंप्लायंस एक सिग्निफिकेंट मैटर है, उसके पूरे डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन करो, क्या मैटर था, क्या डिस्कशन हुआ, क्या कंक्लूजन हुआ, क्या इंपैक्ट हुआ, सब कुछ, ठीक है। क्या डिस्कशंस हुए टीसीडब्ल्यूजी और मैनेजमेंट के लोगों के साथ रिगार्डिंग सिग्निफिकेंट मैटर, वो भी डॉक्यूमेंट करो, पूरा लिखना है सिग्निफिकेंट, इसके ऊपर क्या क्या, किससे क्या क्या डिस्कशन हुआ, कब हुए, उसमें क्या निकल कर आया। और ऐसे सभी इंस्टेंसेस जो सस्पेक्टेड एक्चुअल नॉन कंप्लायंस हो, ठीक है, आइडेंटिफाइड और suspected non compliance and the results, वो भी मतलब इन जनरल ऐसे बोलता है सभी सिग्निफिकेंट मैटर के डॉक्यूमेंटेशन, सबके डिस्कशंस और नॉन कंप्लायंस के मैटर्स और उसके भी डिस्कशन। ये जो पहले दो पॉइंट है ऐसे 230 में लिखे हुए हैं कि सभी सिग्निफिकेंट मैटर्स का ख्याल रखो, ये एस ए टू फिफ्टी में लिखा हुआ है। इन शॉर्ट नॉन कंप्लायंस की पूरी जन्म कुंडली आपको नोट्स टू अकाउंट्स में मिलनी चाहिए। देखिए ये इतना छोटा सा तो ये लेक्चर है, इतना छोटा सा लेक्चर, करेक्ट। इसके अलावा बैंक ऑडिट का बड़ा प्यारा लेक्चर हम लोग प्लान कर रहे हैं, और चिंता मत करिए कोई भी चेंजेस आएंगे तो मैं हूं ना भाई, मैं आपको सारे चेंजेस प्रोवाइड करूंगा। बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं है, हमारी पुरानी किताबें आप एज इट इज यूज कर सकते हैं।